दोस्तों, दो मिनट में अगर नाश्ता तैयार हो जाता है तो क्या कहने, उसके साथ ही वो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी हो, जो बिना तेल के और बिना गैस जलाए झटपट से तैयार हो जाए। तो इसीलिए हम इसको कहेंगे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे chana chaat, जो हम भुने हुए चने से तैयार करेंगे। ये जो भुने हुए चने हैं दोस्तों, ये आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं। इनको हम एक बड़े बर्तन में ले लेते हैं। इनका ऊपर का जो छिलका है दोस्तों, हल्का सा मैंने हाथ से रगड़ के हटा भी दिया है, आप चाहें तो नहीं भी हटा सकते हैं। सबसे पहले इसमें उबले हुए आलू और बारीक कटा हुआ खीरा ऐड करेंगे। बारीक कटी हुई हम यहाँ पे हरी मिर्च ऐड करेंगे। और अब इसमें हम बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे, जिसके मैंने बीज निकाल दिए हैं दोस्तों। अब हम नमक को ऐड करेंगे दोस्तों, तो सफ़ेद नमक और काला नमक दोनों हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं और स्वाद अनुसार नमक हम यहाँ पे ऐड करेंगे। थोड़ी सी हम यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पे छोले मसाला भी ऐड करेंगे दोस्तों, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक चम्मच हम यहाँ पे हरे धनिए की चटनी को भी ऐड करेंगे दोस्तों और आधा नींबू का रस ऐड करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे chana chaat तैयार कर रहे हैं दोस्तों, तो हल्का सा खट्टापन बहुत ज़रूरी है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मीडियम साइज़ की प्याज हम बारीक करके कट करेंगे, उसको भी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है, जिससे कि सारे मसाले आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो ये लीजिए दोस्तों, तैयार है भुने हुए चने की chana chaat. है ना कितनी टेस्टी और हेल्दी रेसिपी, झटपट से तैयार भी हो जाती है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए thank you.